नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हिमांशु छाबड़ा और आप देख रहे हैं Ajayastromoneyguru digital channel. बात करेंगे sarson की तो आपको बता दें विदेशों में तेजी के रुख के बावजूद आयात सस्ता होने की वजह से मंगलवार को दिल्ली तेल तिलहन बाजार में सीपीओ, पामोलिन और बिनोला सोयाबीन तेल की कीमतों में गिरावट देखने को मिली। sarson की मांग होने और आवक की कमी से sarson दाने के भाव सुधार दर्शाते बंद हुए। बाजार के जानकार सूत्रों ने कहा कि मलेशिया एक्सचेंज में शून्य दशमलव पंद्रह प्रतिशत की तेजी रही, जबकि शिकागो एक्सचेंज में तेजी के बाद मंगलवार को शून्य दशमलव दो प्रतिशत की तेजी रही। सीपीओ के मुकाबले सूरजमुखी रिफाइंड और सोयाबीन रिफाइंड तेल के भाव लगभग पाँच रुपये किलो कम होने से तेल कीमतों में काफ़ी गिरावट आई है। मलेशिया एक्सचेंज में तेजी होने के बावजूद इन तेलों का आयात कहीं सस्ता पड़ने से बाजार में सीपीओ और पामोलिन तेल कीमतों में काफ़ी गिरावट आई। सूत्रों ने कहा कि मंडियों में बिनोला की नई फसल की आवक बढ़ने तथा सूरजमुखी और सोयाबीन डीगम के सस्ता होने से भी बिनोला तेल में काफ़ी गिरावट दर्ज हुई है। sarson के दाने की बात करें तो सूत्रों के हवाले से पता लगा है कि स्थानीय स्तर पर sarson खली की मांग बढ़ने से sarson दाना के भाव सुधार के साथ बंद हुए। उन्होंने कहा कि sarson की जाड़े में हरी सब्जियों की तथा अचार बनाने वाली कंपनियां की मांग जो है वो बढ़नी शुरू हो चुकी है, जबकि आवक निरंतर कम होती जा रही है। खुदरा तेल मिलों तथा मुंबई की ब्रांडेड तेल बनाने वाली बड़ी कंपनियों की sarson की मांग होने से भी sarson में सुधार आया। जयपुर में अधिबार सही sarson का भाव पहले से ज़्यादा हुआ है। आपको बता दें नौ हज़ार पाँच से लेकर नौ हज़ार तीस रुपये पहले का भाव था। इसी के साथ ही अब भाव बढ़कर नौ हज़ार तीस से लेकर नौ हज़ार पचपन रुपये क्विंटल कर दिया गया है। sarson की बिजाई काफ़ी बेहतर हुई है। इसी बीच देश भर की मंडियों की आवक घटकर एक लाख बोरी से कम रह गई है। दीपावली के त्यौहार के बाद sarson की आवक और कम हो जाएगी। sarson की चौतरफा मांग के बीच sarson दाना के भाव काफ़ी मजबूत रहे। बाजार में थोक भाव कुछ इस प्रकार रहे प्रति क्विंटल के हिसाब से। आपको बता दें sarson तिलहन नौ हज़ार तीस से नौ हज़ार पचपन रुपये और मूंगफली छः हज़ार पचास से लेकर छः हज़ार एक सौ पैंतीस रुपये। मूंगफली तेल मिल डिलीवरी जो गुजरात का है आपको बता दें तेरह हज़ार सात सौ पचास रुपये। मूंगफली सॉल्वेंट रिफाइंड तेल दो हज़ार पाँच से लेकर दो हज़ार एक सौ तीस रुपये प्रति टन। sarson तेल दादरी सत्रह हज़ार नौ सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल। sarson पक्की घानी दो हज़ार सात सौ पंद्रह से लेकर दो हज़ार सात सौ पचपन रुपये प्रति टिन। sarson कच्ची घानी दो हज़ार सात सौ नब्बे से लेकर दो हज़ार नौ सौ रुपये प्रति टिन। तिल तेल मिल डिलीवरी आपको बता दें पंद्रह हज़ार पाँच सौ से लेकर अठारह हज़ार रुपये। सोयाबीन तेल मिल डिलीवरी दिल्ली का जो आता है तेरह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये। सोयाबीन मिल डिलीवरी इंदौर तेरह हज़ार सात सौ पचास रुपये। सोयाबीन तेल डीगम कांडला बारह हज़ार तीन सौ, C P O x Kandla तेरह हज़ार तीन सौ सत्तर, बिनोला मिल डिलीवरी हरियाणा का बारह हज़ार सात सौ रुपये, पामोलिन आरबीडी दिल्ली बारह हज़ार नौ सौ तीस रुपये। और वही बात करें पामोलिन एक्स कांडला की तो आपको बता दें ग्यारह हज़ार सात सौ अस्सी बिना जीएसटी के है ये। और इसके बाद आपको बता दें सोयाबीन दाना जो है वो पचपन सौ से लेकर छप्पन सौ, सोयाबीन लूज तिरपन सौ से लेकर चौवन सौ रुपये। और वही मक्का खल जो सरिस्का है तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये। इसी के साथ ही आपको बता दें बाकी मंडियों के जो भाव है वो भी काफ़ी उछाल पर है। इसी के साथ ही अगर चावलों की बात करें तो बासमती 921 9000 से 9500, तिबार 7500 से 8000, दुबार 7000 से 7500, मिनी दुबार 6000 से 6500, मोगरा 4000 से 6000, बासमती सैला 6000 से 7500, काली मूंछ 6800 से 7000, राजभोग 5800 से 6000, डूबराज 3500 से 4000, परमल 2500 से 2650, हंसा सैला 2450 से 2650, हंसा सफ़ेद 2200 से 2400 और वही पोहा जो है चौंतीस सौ से उनतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गया। इसी के साथ ही आपको बता दें कि अब भाव में काफ़ी उछाल हुआ है। मंडी के भाव की बात करें तो खाद्य तेलों की कीमतों में जहां गिरावट आई है, वहीं सीपीओ पामोलिन बिनोला सोयाबीन के जो भाव है वो गिरे हैं। इसी के साथ ही काफ़ी नए भाव देखने को मिले हैं और कुछ जगह उछाल हुआ है तो कुछ जगह भाव में अब गिरावट भी हुई है। ताज़ा अपडेट्स के लिए, मार्केट की खबरों के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।